Hello friends, मैं साधना आपको मेडिकल के टॉपिक्स क्लियर करवाऊंगी जो आपको हेल्प करेंगे इन अ मेडिकल में। जो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं वो इसे देख सकते हैं। सो, आज हम पढ़ेंगे Introduction to hematology. जो hematology है वो दो चीज़ों से बना है, हीम प्लस लॉजी। जो हीम है ये हमारा हीमोग्लोबिन है और logy it means study, it means blood, blood की स्टडी। तो इसका इंट्रोडक्शन क्या हुआ? To study of blood and its component is called hematology. To study of blood, जब हम ब्लड की स्टडी करते हैं और इसके कंपोनेंट की स्टडी करते हैं, that is called hematology. Okay, अब हम एक फ्लो चार्ट बनाते हैं। मैं आपको शुरू से बता रही हूँ। फर्स्ट है हमारा ब्लड। ब्लड कहाँ प्रेजेंट होता है? हमारी बॉडी के सर्कुलेशन में। हमारी पूरी बॉडी में ब्लड है। It means जो हमारा हमारे जो बॉडी का वेट है, हमारे बॉडी का जो आधा वेट है वो हमारा ब्लड है। तो ब्लड क्या करता है? हमारे बॉडी में न्यूट्रिएंट्स को सर्कुलेट करता है। हमारे मसल्स, हमारे सेल्स सबको एनर्जी, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से हम वर्क कर पाते हैं। हम अपने जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे हमारे अंदर एनर्जी एनर्जी लेवल ग्रो करता है। ब्लड टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, सेल्स एंड प्लाज्मा। सेल्स क्या है? सेल्स और प्लाज्मा। सेल्स हमारे थ्री टाइप के होते हैं। फर्स्ट है आर बी सी, सेकंड है W B C and then third is platelet. R B C is red blood cell, W B C is white blood cell and platelet is platelet. So R B C, red blood cell, लाल रक्त कोशिका। ये जो आरबीसीज होती हैं ये ऑक्सीजन कैरी करती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी में ये सर्कुलेट कर पाती हैं और हमारे सेल्स तक ये न्यूट्रिएंट्स पहुंचाती हैं, जो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है, जिससे हम बाकी वर्क कर पाते हैं। And then W B C, W B C is white blood cell. White blood cell क्या होता है? रोग प्रतिरोध क्षमता। It means हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। अगर हमारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल्स एंटर करता है, it means virus, any bacteria, any viral diseases enters in our body, then ये क्या करता है? एंटी डिफेंस। It means ये प्रोटेक्ट करता है हमें इन वायरस और बैक्टीरिया के फैक्ट से, ये लड़ने की क्षमता को बढ़ा देता है। And then platelets. Platelets हमारी बॉडी में तब वर्क करता है जब हमारी बॉडी में कहीं कट लग जाता है या फिर इंजरी हो जाती है। अगर हमारी बॉडी में इंजरी हुई है, it means वहाँ पर प्लेटलेट क्या करता है, क्लॉट बनाता है, जिसकी वजह से हमारा ब्लड फ्लो रुक जाता है। फ्रेंड्स, हमने देखा है कि जब हमारे कहीं कट लगता है, हमारे फिंगर पे कहीं कट लग गया या फिर हमारे पैरों में कहीं कट लग गया, तो थोड़े टाइम बाद ही वहाँ पर जो खून होता है, जो ब्लड होता है, वहाँ पर जम जाता है और हमें ऐसा लगता है कि हाँ वहाँ पे ब्लड सूख चुका है, सूख जाता है, बिल्कुल जम जाता है। वो यही जो ये प्लेटलेट है, यही क्या करता है, ब्लड को क्लॉट कर देता है। सबसे पहले प्लग फॉर्मेशन होती है, जिसमें क्या होता है, प्लेटलेट्स आरबीसीज को बाइंड कर देती हैं। वहाँ पर जो हमारी वेन्स हैं जहाँ से आरबीसीज फ्लो हो रही हैं उसको बाइंड कर देता है, जिससे ब्लड फ्लो रुक जाता है। सो, अब डब्ल्यूबीसी क्या है, हमारे दो पार्ट में डिवाइड है, एग्रेनुलोसाइट एंड ग्रेनुलोसाइट।
Agranulocyte and granulocyte means जिसमें ग्रैनुअल्स प्रेजेंट नहीं है, that is called agranulocyte, and जिसमें ग्रैनुअल्स प्रेजेंट है that is called granulocytes. अब these these agranulocyte is two part divided, monocyte and lymphocyte. These lymphocyte are divided into B cell and T cell. What is B cell and T cell? B cell, जो हमारा B cell है ये क्या करता है, जब एंटीजन एंटीजन के साथ B cell combine करता है, सपोज ये हमारा एंटीजन है, एंटीजन को हम एजी से प्रेजेंट करते हैं, ये हमारा बी सेल है, इसके साथ कंबाइन करेगा तो क्या बनेगा, plasma cell and memory cell, memory cell. तो प्लाज्मा सेल और मेमोरी सेल बनती है। फिर क्या होता है, ये प्लाज्मा सेल और मेमोरी सेल मिलकर एंटीबॉडीज़ बनाते हैं, और ये एंटीबॉडी क्या करता है, सपोज ये हमारा एंटीजन ऐसा है, हमारी एंटीबॉडी ऐसी है, तो क्या करेगा ये एंटीजन एंटीबॉडी एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर देगा। हाउ? जब एंटीजन और बी सेल मिल गए तो प्लाज्मा सेल मेमोरी सेल बनी। हमारे मेमोरी सेल ने और प्लाज्मा सेल ने एंटीबॉडी बनाया। एंटीबॉडी ने क्या किया, ये एंटीजन के अगेंस्ट था, इसलिए इसने एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर दिया। अब हमारा आता है ग्रैनुलोसाइट, जिसमें ग्रैनुअल्स प्रेजेंट है। ये होते हैं हमारे थ्री टाइप्स के, एसिडोफिल, basophil, neutrophils. Friends, हम जानते हैं कि एसिडो, बेसो और न्यूट्रो, एसिड, बेस और neutral, that is a three phase. Acidophils और इसाइनोफिल्स are same. जो इसके न्यूक्लियस होते हैं, जो हमारे एसिडोफिल हैं, इसके जो न्यूक्लियस होंगे ये बायलोब्ड होते हैं, लार्ज होंगे, थोड़े से ब्राइट होंगे एंड ऑरेंज और रेड कलर के ग्रैनुअल्स होंगे। जो हमारा बेसोफिल्स है ये भी लार्ज होता है, इसके डीप ग्रैनुअल्स होंगे और पर्पल इसका कलर होगा। और जो हमारा न्यूट्रोफिल है इसके टू टू फाइव लोब्स होते हैं। It means nucleus के अंदर टू टू फाइव लोब्स बने होंगे ऐसे, this that is called lobes. जो ये आपको दिख रहे हैं न्यूक्लियस के न्यूक्लियस, ये लोब्स बने हुए हैं। जिसका जब हम इसे स्टेन करेंगे तो इसका साइटोप्लाज्म जो होगा वो लाइट पिंक कलर का होगा, इसके स्पेसिफिक ग्रैनुअल्स होंगे। ओके, अब अब आते हैं हम, ये हमारा फिनिश हो गया है सेल्स का टॉपिक एंड अब आते हैं हम प्लाज्मा। प्लाज्मा सो प्लाज्मा हमारा थ्री पार्ट में डिवाइडेड है, water, solute and protein. Water, solute and protein. Water like हमारा normal water, solutes and proteins. Solutes हमारे हो सकते हैं ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। ओके, प्रोटीन्स हमारे क्या हैं? एल्ब्यूमिन। हमारे प्लाज्मा के अंदर प्रोटीन्स होते हैं। प्लाज्मा क्या है? जब आप फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझ लेते हैं कि प्लाज्मा और हमने सीरम सुना है, प्लाज्मा और सीरम में क्या डिफरेंस है।
So जो प्लाज्मा है हमारा, प्लाज्मा में क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, बट सीरम में क्लॉटिंग फैक्टर नहीं होते। ओके, सीरम में क्लॉटिंग फैक्टर नहीं होते, प्लाज्मा में क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, जिसके अंदर जिसमें प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। और वो प्रोटीन्स कौन कौन से हैं? Albumin, globulin and fibrinogen. Plasma के अंदर प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स हमारे एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन एंड फिब्रिनोजन होते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा था introduction to hematology, that is only for introduction, and then we will discuss about introduction of blood. जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा इंट्रोडक्शन टू ब्लड। ब्लड के बारे में हम पढ़ेंगे, कैसे कैसे न्यूट्रिएंट्स फ्लो होते हैं हमारे बॉडी में, क्या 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 ट्रांसपोर्ट करता है ब्लड हमारी बॉडी में, न्यूट्रिएंट्स, माल एब्जॉर्प्शन, ये सब हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी डाउट हो Introduction to hematology में, सो प्लीज़ कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और मुझसे इस फ्लो चार्ट में अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो, सो प्लीज़ कमेंट में आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में। So please like friends and subscribe also. So thank you so much.